Hare Krishna. आज मैं आपके लिए गर्मियों का स्पेशल बहुत ही टेस्टी और Healthy milkshake की Recipe लेकर आई हूँ। इसे आप बच्चे या बड़े सभी को दे सकते हैं और टेस्ट में जितना शानदार है बनाना उतना ही आसान है। तो चलिए जल्दी से बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक बोल ले लिया है, इसमें मैं पाँच काजू डाल रही हूँ, पाँच ही इसमें बादाम डाल देंगे, साथ ही दो हरी इलायची डाल देंगे छोटी, और दो बड़े चम्मच खसखस यानी कि poppy seeds ले लेंगे। इन सभी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से पानी में भिगो देंगे। ऐसा करने से इनकी तासीर बहुत ठंडी हो जाती है। गर्मियों में कभी भी आप dry fruit खाएं तो हमेशा उसको भिगो कर खाएंगे तो वो ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। अब हम इसे ढक करके आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये सभी चीज़ें अच्छे से फूल जाएंगी। अब मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच तुक मलंगा यानी कि सब्जा के बीज यानी कि जिसे तुलसी के बीज भी कहते हैं वो लिए हैं, और इसमें भी आधा कप पानी डाल करके इसको रख देंगे अच्छे से मिक्स करके ताकि ये अच्छे से फूल जाते हैं। इनकी भी तासीर बहुत ठंडी होती है और इनके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं, तो आपको इन्हें गर्मियों में ज़रूर लेना चाहिए। इन्हें भी ढककर हमने रख दिया है और अब आधा घंटा हो चुका है इन्हें भीगे हुए। तो मैंने यहाँ पर एक छन्नी ले ली है और इसे एक पतीले के ऊपर रखकर इस तरीके से इन सभी चीज़ों को छान लेंगे। और ये जो चीज़ें अब भीग चुकी हैं इसको हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसमें डालेंगे एक चौथाई कप ठंडा दूध। ये मलाई उतरा हुआ दूध है यानी कि टोन दूध है, और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए हमने इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लिया है। और अब मैं यहाँ पर ये दो कप दूध ले लूँगी। तो जो दूध है उसके ऊपर मलाई जमी हुई है यानी कि ये दूध जो टोंड की तरह काम करेगा, और ये ठंडा दूध है, उबला हुआ दूध है। तो इसमें से मैं दो कप नाप करके इसमें से दूध ले लूँगी। वैसे आप इस Recipe के लिए कोई सा भी दूध ले सकते हैं जो भी आपके घर में रेगुलर आता है, लेकिन अगर आप कच्चा दूध ले रहे हैं तो आप इसलिए उसे उबाल कर और फिर ठंडा कर लें, फिर उसे यूज़ करें। और ये जो हमने पेस्ट तैयार किया था अब इसमें ये पेस्ट डाल देंगे सारा। और अगर आपके पास टाइम कम रहता है या आप रोज़ रोज़ भिगोने का झंझट नहीं करना चाहते तो आप ये पेस्ट को आइस क्यूब्स की फॉर्म में जमा करके फ्रीज़र में स्टोर करके भी रख सकते हैं। बस जब आपको मिल्कशेक बनाना हो दो चार आइस क्यूब्स दूध में डालिए और अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए या फिर ग्राइंड कर लीजिए, तो बस आपका Instant milkshake बनकर तैयार हो जाएगा। अब ग्राइंडर जार में थोड़ा सा दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके वापस इसे दूध में डाल देंगे। हम नहीं चाहते कि इतनी हेल्दी जो हमने पेस्ट तैयार किया था dry fruit का वो ज़रा सा भी ग्राइंडर जार में लगा रहे। और ये जो तुक मलंगा यानी कि जो सब्जा के बीज थे ये भी अच्छे से फूल गए थे, तो इन्हें भी मैंने छन्नी पर निकाल लिया है और इनको भी हम इसी दूध में ही डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर गर्मियों में बच्चों की Energy लो होती है या आपकी खुद की Energy लो होती है या टांगों में या कमर में दर्द होती है तो आप इस तरीके का मिल्कशेक बना कर लीजिए, बहुत बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। और ये हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब इसमें मीठे के लिए मैं Khus syrup डाल रही हूँ। ये गुरु जी का Khus syrup है, आप चाहें तो इसकी जगह पर रूह अफ़ज़ा भी डाल सकते हैं। और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये तकरीबन एक चौथाई कप से कम है, तीन से चार चम्मच है। और ये Khus syrup आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, यानी जितना आपको मीठा चाहिए आप इसमें उतना डाल सकते हैं।
अब इसमें आइस डाल देंगे बहुत सारी, क्योंकि मैं आज इसे बिल्कुल ठंडा ठंडा सर्व करने वाली हूँ। आप चाहें तो इसे बिना इसके भी सर्व कर सकते हैं। और लीजिए, बस कुछ मिनटों में ही हमारा बहुत ही टेस्टी Healthy milkshake बन करके तैयार है। खस का फ्लेवर इसमें बहुत बढ़िया लगता है और साथ ही में जो हमने इसमें dry fruit और खसखस डाले हैं उससे इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो बस गर्मियों में अगर आप इस तरीके का मिल्क शेक बच्चों को देते हैं तो ये बच्चों और बड़ों सभी को बहुत फ़ायदा पहुँचाने वाला है। और मैंने इसे गार्निश किया है थोड़े से कटे हुए पिस्ता और बादाम के साथ। गार्निश करना इसे ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे एज इट इज़ सर्व कर दीजिए। तो लीजिए, हमारा बहुत ही टेस्टी लाजवाब ठंडा ठंडा गर्मियों का स्पेशल Healthy milkshake बनके तैयार है। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये सबको बहुत पसंद आने वाला है। और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देखते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई Recipe के साथ, तब तक ले good bye, take care and thanks for watching.